अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे Kachhi Imli Ki Chutney। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम 250 ग्राम कच्ची इमली और हरी मिर्च लेंगे 100 ग्राम। तो चलिए सबसे पहले अब हम ये कच्ची इमली को साफ़ अच्छे से धो लेंगे। धो लेने के बाद में इसके इस तरह से ये जो काड़ियाँ हैं वो निकाल लेंगे पूरे। कच्ची इमली में से जो भी काड़ियाँ निकलते इस तरह से निकाल लेना है। और इसके बाद में इसके अंदर के जो बीज रहते अगर मोटे हैं तो वो निकाल लेंगे हम, या फिर अगर पतले बीज है, काले बीज हैं तो नहीं निकालेंगे, ऐसी इमली को काट लेंगे। तो ये देखिए ये जो इमली है वो मोटी है, इसके अंदर के बीज अब हम निकाल लेंगे इस तरह से। तो सारे बीज बिल्कुल ऐसे ही निकाल लेंगे। और ये कच्ची इमली को हम छिलके के साथ में ही पीस लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसके बीज निकाल लेना है। तो काफ़ी क्विक और आसान रेसिपी है, आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो सारे बीज निकाल लेने के बाद में अब हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके रख लेंगे कच्ची इमली के। और हरी मिर्च के भी जो डंडी रहती है वो भी निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से बीज, इसके डंडियाँ और काड़ियाँ जो है वो पूरे निकाल लेने के बाद में अब हम लेंगे लहसुन की कलियाँ। तो कच्ची इमली को काट लेने के बाद में हम फिर से अच्छे से साफ़ धो लेंगे। धो लेने के बाद में इसमें ऐड करना है हल्दी पाउडर आधा टीस्पून लेंगे और नमक ऐड करेंगे 2 टीस्पून या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से। साबित ज़ीरा ऐड करेंगे 2 टीस्पून। कोतमीर ऐड कर लेंगे इसमें। अब हम ये सभी चीज़ों को मिक्सर ग्राइंडर जार में डालेंगे पीसने के लिए। तो इस तरह से मिक्सर ग्राइंडर जार में डालने के बाद में बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे चटनी को पीसने के लिए। तो इसको बिल्कुल पतला पेस्ट की तरह नहीं करना है, थोड़ा सा इसको हम दरदरा रखेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको पीस कर रख लेंगे हम। बिल्कुल पतला पेस्ट नहीं बनाना है, इस तरह से पीस लेंगे जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। इस तरह से हम थोड़ा सा इसको दरदरा रखेंगे तो टेस्ट अच्छा आता। तो चलिए अब हम चटनी को बघार देंगे। बघारने के लिए पैन को गरम कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। ऑयल जो है चटनी को बघारने के लिए हम अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते। ऑयल गरम होने के बाद में इसमें लहसुन की कलियां ऐड कर लेंगे। ज़ीरा ऐड करेंगे 1 टीस्पून।
लहसुन की कलियाँ और ज़ीरा ऐड करने के बाद में अब हम इसको थोड़ा सा डार्क कलर आने देंगे। जैसे ही इसका डार्क कलर हो जाएगा, फ्लेम ऑफ़ करेंगे और इसके बाद में थोड़ा सा करी पत्ता और लाल सूखी मिर्च ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए, अब ये बघार बिल्कुल रेडी है और ये चटनी को ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक रख सकते, ख़राब नहीं होती। और इसको सर्व कर सकते प्लेन राइस और रोटी के साथ में। अच्छे से मिला लेंगे बघार देने के बाद में। तो ज़रूर ट्राई करके देखिए आप लोग कच्ची इमली की चटनी की रेसिपी को। रेसिपी देखने के बाद में अगर अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।